Hello my soul family, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Aura Healing Center पर। फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि इस समय आपके पर्सन आपको लेके क्या सोच रहे हैं। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो को आप देखें एंड वहाँ से आपको अच्छी गाइडेंस ही मिले। आप मुझे instagram एंड Facebook पर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, वहाँ से भी आपको काफ़ी अच्छी गाइडेंस ही मिलेंगे। चलिए देखते हैं इस समय आपके पर्सन आपको लेके क्या सोच रहे हैं। होली स्पिरिट गाइड्स एंजल्स प्लीज़ बताइए। Wow, the world, <laughs> Wheel of Fortune, <laughs> Six of Coins, <clears throat> Five of Coins, wow, Knight of Pentacles, Two of Cups, Four of Swords, Seven of Cups. I hope you can see all the cards, right? Yeah. The Hermit, the Fool, again Two of Cups. Oh my goodness, the Devil, <laughs> the High Priestess, the Tower, Six of Swords and Six of Wands. आपके पर्सन इस समय <laughs> आ, थोड़े कंफ्यूजन में हैं क्योंकि उन्हें देखिए जो भी सिचुएशन है, जैसी भी सिचुएशन है प्रेजेंटली, उन्हें आपके साथ विक्ट्री चाहिए, हर हाल में विक्ट्री चाहिए। आप अपने डिवाइन काउंटर पार्ट से डील कर रहे हो। मुझे ये कहीं ना कहीं आप लोग का एक सोलमेट कनेक्शन दिख रहा है कि आप दोनों सोलमेट हो सकते हो। एंड मुझे ऐसा फील हो रहा है कि पिछले कई यू नो आप अपनी लाइफ टाइम में, आप अपनी बर्थ में हमेशा एक दूसरे से मिले हो, आप एक ही सोल ग्रुप के हो।
हाँ जी, एंड इस जन्म में भी मुझे लगता है आप टकराए हो एक दूसरे से। एंड कहीं ना कहीं हम जितने soulmates की बात करते हैं या फिर जितने ट्विन फ्लेम्स की बात करते हैं, you may have certain purpose on this planet. तो आई थिंक इस जन्म में भी आप टकराए हो एक दूसरे से, आई थिंक कुछ डिवाइन पर्पस को फुलफिल करने के लिए, समथिंग लाइक दैट। लेकिन हाँ, आप जो डील कर रहे हो अपनी सोलमेट से ही डील कर रहे हो, बहुत स्ट्रॉन्ग वाइब है। एंड कहीं ना कहीं आई थिंक अवेकनिंग हो चुकी है आपके पर्सन की, क्योंकि यहाँ पे हम आपके पर्सन की एनर्जीज को देख रहे हैं। अवेकनिंग हो चुकी है आपके पर्सन की इस कनेक्शन को लेके। यस, एक चीज़ मान लीजिए, एक चीज़ जान लीजिए, आप जितना भी उन्हें प्यार करते हो, ठीक है, उतना ही आपके पर्सन आपको प्यार करते हैं। भले वो आपको दिखा रहे हैं, नहीं दिखा रहे हैं, शो कर रहे हैं, नहीं शो कर रहे हैं, या जो भी कुछ है, लेकिन फैक्ट ये है जितना आप प्यार करते हैं उतना ही आपके पर्सन भी आपसे प्यार करते हैं। देखिए, इस समय उनके पास हो सकता है बहुत सारे ऑप्शंस हो, हो सकता है थर्ड पार्टी सिचुएशंस हो, हो सकता है अलग-अलग प्रायोरिटीज़ हो, होता है। डिवाइन कनेक्शंस इतने ईजी नहीं होते हैं, ठीक है, तभी उनका नाम हम आ, उन्हें डिवाइन कहा जाता है। डिवाइन कनेक्शंस इतने ईजी नहीं होते हैं, उनकी अलग-अलग स्टेजेस होती हैं। तो हो सकता है इस समय आपके पर्सन की लाइफ में प्रायोरिटीज़ अलग हो, है ना। हो सकता है उनके ध्यान उनके फाइनेंसेस पे हो, उनके करियर पे हो, उनके बच्चों पे हो, या फिर उनके किसी और सेक्टर में हो, है ना, या किसी लाइफ के किसी और एस्पेक्ट में हो, हेल्थ में हो, लेकिन उनकी प्रायोरिटी इस समय कुछ और है। But at the same point of time उनका पूरा का पूरा ध्यान आप पर भी है, क्योंकि आपके साथ वो विक्ट्री चाहते हैं या चाहती हैं। आपके बगैर वो बहुत उदास है, सैड है, अपसेट है, बहुत उन्होंने अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट किया है, बहुत अपने अंदर तक जाके, मुझे नहीं पता देखिए यहाँ पे काम किया है कि नहीं किया है, लेकिन उन्होंने अंदर तक जाके अपने आप को समझा ज़रूर है, अपनी सोल को समझा ज़रूर है, है ना। आपके पर्सन आपको अपना डेफिनेटली सोल पार्टनर मानते हैं एंड कहीं ना कहीं उन्हें आपके अंदर कुछ तो भी you know ऐसा लगता है कि maybe you are a divine. उन्हें कहीं ना कहीं आप काफ़ी डिवाइन लगते हो और उन्हें बहुत स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन आपको देख के फील होता है। एंड जो भी आपके पर्सन है उन्हें जो स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन आपको देख के फील होता है, जो उन्होंने आपके लिए फील किया है, आई थिंक किसी के लिए फील नहीं किया है। एंड इसी वजह से शायद वो अपने अंदर तक गए हैं ये चीज़ को समझने के लिए कि वो आपकी तरफ इतना अट्रैक्शन या फिर एक खिंचाव या फिर एक पुल क्यों महसूस करते हैं या करती है। यस, आपके पर्सन आपके साथ डेफिनेटली एक नई साइकिल शुरू करना चाहते हैं। हम्म, उन्हें कनेक्शन बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। अ, मुझे ऐसा लगता है भले थ्री डी लेवल पे आप लोग कनेक्टेड हो या नहीं हो, आप थ्री डी लेवल पे आप लोग की बातचीत हो रही है या नहीं हो रही है, लेकिन फाइव डी लेवल पे आप लोग कनेक्टेड हो। आप लोग कुछ देखिए, हम आ, कैसे समझाऊं, ये जो फाइव डी लेवल पे आप लोग मैसेजेस एक्सचेंज कर रहे हो, जिसको हम लोग टेलीपैथी कहते हैं, टेलीपैथिक कम्युनिकेशन कहते हैं, वो आप दोनों के बीच में कहीं ना कहीं मुझे दिख रहा है। ये इंटेंशनल नहीं होता लेकिन हो जाता है, राइट, क्योंकि कॉर्ड्स कनेक्ट हो जाती है। यस, आपके पर्सन आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। डेफिनेटली द फूल की एनर्जी है विद व्हील ऑफ फॉर्चून। मुझे लगता है आपके पर्सन की लाइफ में कुछ ऐसी साइकिल्स चल रही हैं जो थोड़ी सी टफ है, या फिर वो कोई एक बोलते हैं ना कि डिस्टॉर्टेड फेमिनाइन या फिर डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन, वो उस स्टेज से गुजर रहे हैं। इस समय हो सकता है आपके पर्सन की लाइफ में काफ़ी ज़्यादा झगल हो, काफ़ी ज़्यादा उथल-पुथल हो, इसीलिए वो एक रिस्पेक्टिव कॉल जो आपकी तरफ लेना चाहिए वो नहीं ले पा रहे हैं। बहुत ऑप्शंस उनके लाइफ में दिख रहे हैं। Options in the sense not in terms of other partner, options I mean to say कि प्रायोरिटीज़ बहुत सारी है इस समय लाइफ में, है ना। ये भी, भी प्रॉब्लम है, वहाँ पे भी प्रॉब्लम है, ये भी सॉल्व करना है, वो भी सॉल्व करना है, ये भी रिजॉल्व करना है, वो भी रिजॉल्व करना है। तो कहीं ना कहीं देखिए लव भी इम्पॉर्टेंट है उनके लाइफ में, लेकिन जब, अ, लाइफ में जब रियल चैलेंजेस होते हैं तो थोड़ा सा लव पीछे हो जाता है ना, वहाँ इस तरह का एंगल दिख रहा है यहाँ पे। हाँ जी, एंड यस, आपके पर्सन चाहते हैं कि जो उनकी टफ साइकिल्स चल रही हैं वो सारी ख़त्म हो जाए एंड वो आपके साथ एक नई शुरुआत करें। आपके साथ equal mutual give and take करना चाहते हैं, वो बिल्कुल करना चाहते हैं क्योंकि आपसे बहुत प्यार करते हैं। और ये कहीं ना कहीं इस कनेक्शन में ना डिवाइन का सपोर्ट है, डिवाइन का हाथ है। अम, सेम वही चीज़ है, इक्वल म्यूचुअल लव है आप दोनों के बीच में। हाँ जी, एक बैलेंस लाना चाहते हैं आपके पर्सन इस कनेक्शन में। हो सकता है इस समय आपके पर्सन के फिनेंसेस अच्छे नहीं हो या फिर उनको हेल्थ इश्यूज हो, ये दोनों में से कुछ हो सकता है। एंड बहुत, अ, यू नो, एक, एक आपके पर्सन या तो बहुत फियरफुल वाले पर्सन है जिनको हर चीज़ से डर लगता है, है ना। रूट चक्रा उनका हिला हुआ है, चक्रास बहुत इम्बैलेंस लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा फियर है उन्हें। यूजुअली क्या होता है, जब हमें किसी चीज़ का फियर होता है ना तो हम हमारे यू नो लिमिटिंग बिलीफ से या फिर हम हमारे थॉट सिस्टम से अपने आप को खुद ही बांध लेते हैं। इस तरह के पर्सन आपके मुझे लग रहे हैं आपके पर्सन है। या फिर ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन इस समय कोई कार्मिक पार्टनर के साथ स्टक हैं। भगवान हमारी यू नो, अम, क्या बोलूँ, अम, जब हम गलत रास्ते पे होते हैं या फिर जब हमारे अंदर कुछ कमियां होती हैं, नॉट कमियां, आई मीन जब हम गलत होते हैं तो भगवान उस गलती को सुधारने के लिए ना हमारी लाइफ में कुछ कुछ, आ, क्या बोलूँ, कुछ सिचुएशंस ला देते हैं ऐसे जिससे हमें फाइट करना होता है, हमें रियलाइज़ होता है कि हमारी गलतियाँ कहाँ होती है या फिर हम कहाँ गलत जा रहे थे, एंड देन हम उसको सुधारते हैं। तो आपके पर्सन भी मुझे कुछ ऐसा ही फील हो रहा है इस समय, आ, कुछ तो भी कार्मिक सिचुएशन से लड़ाई कर रहे हैं, है ना। कुछ उनको उनका रियलाइजेशन हो रहा है कि मेरी यहाँ गलती थी, मेरी वहाँ गलती थी। आ, कुछ के केस में डेफिनेटली कार्मिक पार्टनर दिख रहे हैं एंड वो कार्मिक पार्टनर इजी नहीं है। वो कार्मिक पार्टनर जो भी है उन्होंने आपके पर्सन के लिटरली बैंड बजाई हुई है। हाँ जी, ये कोई कार्मिक पार्टनर भी हो सकते हैं या फिर कोई कार्मिक सिचुएशंस भी हो सकती हैं। हम्म, या फिर आपके पर्सन के कुछ बुरे एडिक्शंस हो सकते हैं, है ना, हम्म, जिसकी वजह से वो इस समय काफ़ी परेशानी में है। आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि आप बहुत इंट्यूटिव हो, आप बहुत यू नो स्पिरिचुअली अपलिफ्टेड हो, आपने अपने आप को काफ़ी ग्रो किया है स्पिरिचुअली। एंड ये भी हो सकता है कि आप कुछ स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करते हो, आपको सही और गलत में डिफरेंसेस पता हो, बहुत अच्छे से पता हो। एंड uh, आपके पर्सन आपको लेके सीरियस है, डेफिनेटली सीरियस है एंड आपके साथ एक स्टेबल कनेक्शन चाहते हैं, पर बहुत स्टैग्नेंसी एंड बहुत स्लो पेस दिख रहा है। वही आपके पर्सन जिस चीज़ से गुजर रहे हैं, आई थिंक उन्हें ऐसा फील होता है कि आपकी तरफ आने में समय लगेगा, वो सारी चीज़ों को रिजॉल्व करके या वो सारी चीज़ों को सॉल्व करके। हम्म। इस समय दिख रहा है आप दोनों के बीच में बातचीत तो नहीं हो रही है, या फिर हो भी रही है तो बहुत कम हो रही है, सरफेस लेवल पर बातचीत हो रही है, यस, लेकिन प्यार भरपूर है, है ना। आपके पर्सन बहुत ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, क्योंकि वो आपके साथ रिकनसाइल कर, करना चाहते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि आप उन्हें छोड़ के आगे जा रहे हो, आप उन्हें छोड़ के ना अपनी लाइफ में मूव ऑन कर रहे हो एंड um, नहीं चाहते हैं कि वो मूव ऑन कर, लेकिन उन्हें नहीं पता उन्हें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इसलिए बहुत ज़्यादा यू नो ओवर थिंकिंग कर रहे हैं सिचुएशन को लेके कि क्या किया जाए और क्या ना किया जाए। हम्म। यहाँ से देख लेते हैं। High level of attraction, high level of passion. वो आपके यू नो अट्रैक्शन इतना हाई है कि वो आपकी ब्यूटी की तरफ खींचे चले जाते हैं। हो सकता है आप <laughs> आई मीन uh, कुछ तो भी something like divine like quality हो आपके अंदर, इसलिए आपके पर्सन बहुत ज़्यादा आकर्षित हैं आपकी तरफ, बहुत high level of attraction, high level of passion मैं देख पा रही हूँ। सोलमेट डेफिनेटली आप लोग हो सकते हो, हो सकते हैं इस समय कोई ट्रांजिशन फेज से गुजर रहे हो एंड आप जो हो बहुत फेमिनाइन क्वालिटी आपके अंदर दिखती है आपके पर्सन को। हो सकता है आप बहुत गिविंग हो। ट्विन फ्लेम सोलमेट, आपके पर्सन डेफिनेटली आपको अपना ट्विन फ्लेम सोलमेट मानते हैं। <laughs> Again high level of attraction, passion, affection.
Reparenting yourself. Um, हो सकता है आपके पर्सन के कुछ चाइल्डहुड ट्रॉमास हों। यस, कुछ चाइल्डहुड ट्रॉमास हो जो बचपन में किसी को मिलनी चाहिए, वो होता है कभी कभार नहीं मिलती है, या फिर किसी का बचपना बिल्कुल अच्छा नहीं जाता, किसी के पेरेंट्स के ट्रॉमास रहते हैं, है ना। वो पेरेंट्स के ट्रॉमास के इम्पैक्ट एंड इफेक्ट भी बच्चों पे पड़ते हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो मुझे लगता है आपके पर्सन पे कुछ तो भी चाइल्डहुड ट्रॉमास हैं एंड कहीं ना कहीं वो अभी उभर कर आ रहे हैं, सरफेस लेवल पर है। मे बी ये भी हो सकता है कि उनकी इनसिक्योरिटीज़ बहुत हाई है। हम्म। अगर आपके साथ किसी तरह की कॉन्फ्लिक्ट है आपके पर्सन के, तो मुझे लगता है कि वो उन्हें रिजॉल्व करना चाहते हैं या फिर रिजॉल्व कर रहे हैं किसी न किसी वे में। यहाँ से देख लेते हैं। Completion, participation, receptivity, the fool, we are the world. Yes, वो कहीं ना कहीं आपको अपना पूरा दुन, पूरी दुनिया मानते हैं या मानती है, जो भी आपके पर्सन है। आ, कहीं ना कहीं उन्होंने काफ़ी you know ये कनेक्शन को थोड़ा सरेंडर भी किया हुआ है, क्योंकि उन्हें लगता है कि शायद वो इस समय कुछ नहीं कर सकते, जो भी उनकी हालात हैं या जो भी सिचुएशन है, कोई कार्मिक सिचुएशन है, थर्ड पार्टी है या फिर कुछ फैमिली इश्यूज है, जो भी हैं जिसकी वजह से, बट वो आपके साथ equal mutual give and take करना चाहते हैं, आपके साथ इक्वली पार्टिसिपेट करना चाहते हैं इस रिलेशनशिप को आगे ले जाने के लिए, आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, आपके साथ डेफिनेटली वो कंप्लीशन चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में एक अच्छा बॉन्ड बने, आप दोनों के बीच में एक प्रॉपर रिलेशनशिप हो, आप दोनों के बीच में एक प्रॉपर कनेक्शन हो, क्योंकि कहीं ना कहीं देखो एनर्जी जो थी वो बहुत सीरियस भी है उनकी तरफ से, कि वो काफ़ी सीरियस है आपको लेके, चाहे आपसे बात कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। यहाँ से देख लेते हैं उनके कुछ मैसेजेस आपको लेके, क्या मैसेज वो आपको देना चाहते हैं। एंजल्स प्लीज़ बताइए।
I was wearing a mask to keep you in my life. I did not realize it was keeping us apart. फसाड है आपके पर्सन, अपनी ट्रू फीलिंग्स, अपने ट्रू इमोशंस आपको नहीं बताते हैं। Um, उन्होंने कुछ ऐसा बिहेव किया होगा कि आप उनकी लाइफ में रहो, लेकिन मे बी शायद आपको लगा होगा ये पर्सन बिल्कुल केयरलेस है, मेरी तरफ ध्यान नहीं देता या नहीं देती, तो आप अपने रास्ते हो गए होंगे। कुछ इस तरह की एनर्जी है। I will wait for you till eternity regardless how painful it might be. Okay, wait करेंगे वो आपका। You are my soulmate, बहुत सोलमेट का एनर्जी है। <laughs> वो आपको अपना सोलमेट मानते हैं, उन्हें पता है आप उनके सोलमेट हो। I am crazy about you, wow. <laughs> आपके पर्सन बहुत क्रेजी है आपको लेके, तभी शायद एडिक्शन इतना हाई है। This is a life of a lifetime, wow. It's too difficult for me to come forward. ये सिचुएशन कुछ उनकी ऐसी है, मैंने कहा ना वो कहीं ना कहीं स्टक है, karmic partner, family situations, priorities, तो इस समय वो आपके पास नहीं आ सकते। काफ़ी वेटिंग वाली एनर्जी है। फ्रेंड्स, ये थी छोटी सी रीडिंग। आई होप मेरी रीडिंग आपको पसंद आई होगी। मेरी रीडिंग आपको पसंद आई हो तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिए, ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो को आप देखें, वहाँ से आपको अच्छी गाइडेंस ही मिले। Thank you so much, love you guys.